Hi friends, welcome back to intelligence tutorial. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ सजेशन 4th semester का political science honours का। अगर आप political science honours लिए हैं और अगर आप 4th semester में हैं तो ये सजेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इससे पहले मैं एक और वीडियो लाई हूँ, अगर वो वीडियो आप नहीं देखे तो जाएँ उस वीडियो को पहले देख लें, क्योंकि उस वीडियो के ज़रिए भी आपको बहुत तीन चार वे मिल जाएगा, तीन चार ऐसा तरीका मिल जाएगा जिसके ज़रिए आप अपने सिलेबस को जो है कुछ कम वक्त में ही आप कवर कर सकते हैं। इसमें तो मैं आपको बताऊंगी, कुछ ही क्वेश्चन बताऊंगी कि कौन-कौन सा क्वेश्चन मेन है, लेकिन वो वाला आप देख लेंगे तो पूरा सिलेबस के साथ मैं बता चुकी हूँ किस तरीके से आप सारे सिलेबस को कवर कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको मैं रात रात भर जग कर पढ़ने बोल रही हूँ, क्या करने बोली हूँ, आपको पढ़ना उतना ही है, बस आपको थोड़ा सा जो है ट्रिक अपनाना है। वो ट्रिक अगर आप अपना लेंगे तो आपको उतना ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना होगा और आपका मार्क्स भी अच्छा आ जाएगा। ओके, तो इस सजेशन को बताने से पहले मैं आपको दिखाऊंगी सिलेबस, और इस वीडियो में मैं आपको जो है बैच सजेशन मतलब कि होगा जो बैच 2022 का, मतलब कि ये 2022 वाले जो भी एग्ज़ाम देंगे उनके लिए है। ओके, तो इसमें कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। प्लीज़ जो न्यू है वो सब्सक्राइब कर ले चैनल को। मैं सजेशन बताऊंगी आपको, बस सजेशन बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। ओके, क्योंकि देखिए ये सब बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, सजेशन वीडियो बनाने में भी और भी ज़्यादा टाइम लगता है। जो नॉर्मल वीडियो बनता है उससे ज़्यादा टाइम तो सजेशन वीडियो में लगता है। और इसके पीछे एक वीडियो बनाने के पीछे बहुत ही हार्ड वर्किंग रहता है, जब जो आपको क्लियर एंड क्लीन जो भी चीज़ आपको दिखाई पड़ता है, समझ आता है, उसके पीछे बहुत मेहनत होता है। तो मैं आपकी उतनी टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। प्लीज़ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक करें। लाइक करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं और भी वीडियो बनाऊंगी। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ और सिर्फ सी सी टेन का ही सजेशन दूंगी कि कौन सा आपको पढ़ना है, कौन सा नहीं पढ़ना है। ओके, और वैसे अगर आपको आगे C C nine and C C eight के बारे में भी जानना है तो आपको मैं दूंगी, लेकिन C C nine and C C eight का देना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जा रहा है। ओके, क्योंकि सी सी टेन को बनाने में ही बहुत ज़्यादा टाइम लगा है और सी सी नाइन और एट का अगर मुझे लगता है कि अच्छा ये सब क्वेश्चन मेन मेन है, आ, ये क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको वो भी दे दूँगी। इस वीडियो के लास्ट में आप लोगों से एक और रिक्वेस्ट है, क्या है वो वीडियो देख लें, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी। पहले आप अपना जो जिस काम के लिए आप यहाँ पर आए हैं वो देख लें। मैं हमेशा चाहती हूँ कि आप लोगों का टाइम कम से कम वेस्ट हो और सही आपको इन्फॉर्मेशन मिले। ओके, सबसे पहले आपको मैं सिलेबस दिखा दिखा दे रही हूँ सी सी टेन का कितना बड़ा है और क्या उसमें से आप कौन सा क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, कौन सा क्वेश्चन पढ़ेंगे वो मैं बताऊँगी।
This is your syllabus. तो आपका जो है ओनली थ्री पेपर ही रहेगा। इंडियन, देखिए यहाँ पे सेमेस्टर फोर लिखा हुआ इंडियन पॉलिटिकल थॉट एक आपका पेपर है और आपका मतलब कि सी सी फोर हुआ, सॉरी सी सी फोर नहीं, सी सी एट, सी सी उसके बाद आपका नाइन आ जाएगा। ओके, जैसे कि एट आपका हो जाएगा सी सी, फिर नाइन आपका हो जाएगा और टेन। तो टेन का भी मैं बताऊंगी। तो वैसे सिलेबस आप पूरा देख लें। ये है आपका सबसे पहला पेपर जिसका एग्ज़ाम जो होगा लास्ट में वो सिक्सटी फाइव का जो एग्ज़ाम होगा उसका मैं सजेशन दे रही हूँ। थर्टी फाइव मार्क्स तो आपका हो ही गया होगा जो कॉलेज में होता है, इतना तो आपको पता ही है। और जो सिक्सटी फाइव मार्क्स का होने वाला एग्ज़ाम उसका मैं बता रही हूँ। और इस सजेशन को बताने से पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखाऊंगी, वो है क्वेश्चन पेपर, ताकि अगर आपको क्वेश्चन पेपर अगर समझ में आ जाएगा तभी आपको ये सजेशन समझ में आएगा। तो प्लीज़ पहले ये देख लें, अच्छे से देखें, उसके बाद मैं आपको सजेशन बता रही हूँ, थोड़ा सा टाइम दें आप। ओके, ये हो गया आपका एक, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट दे सकते हैं, ये आपको पता ही होगा कि आपका ये वाला जो है सिलेबस है। उसके बाद आपका ये है ग्लोबल पॉलिटिक्स सिंस 1945, एक ये पेपर आपका है। ओके, जिसमें मॉड्यूल वन एंड मॉड्यूल टू भी है यहाँ तक। ओके, एक और पेपर है, एक और पेपर है आपका ये वाला C C ten. Okay, C C ten है ये, ये मॉड्यूल टू है। मैं इतना डिटेल में इसको नहीं बताऊंगी, बस नॉर्मली थोड़ा सा मैं आपको मैं आपको सिलेबस दिखा दे रही हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न जो होगा कि सिलेबस कौन सा, मतलब सिलेबस मैं दिखा रही हूँ, कौन सा सजेशन बता रही हूँ, तो वो मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ओके, अब ये वाला हो गया आपका सी सी टेन। मैं आपको इसमें सी सी टेन का ही सजेशन बताऊंगी, इसलिए मैं सी सी टेन का ही क्वेश्चन पेपर दिखा दे रही हूँ। एक ही एक ईयर का है पेपर, मैं वो दिखा दे रही हूँ। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा इस बार, ओके, इस बार जो एग्ज़ाम होगा तो एग्ज़ाम देने के बाद आप लोग मुझे अपना क्वेश्चन पेपर मेल कर दीजिएगा। जो भी क्वेश्चन पेपर मेल करेंगे उनका मैं अपने वीडियो में जो भी मतलब क्वेश्चन पेपर मैं बनाऊंगी वो वीडियो में आपका नाम लूँगी कि यस आपने सेंड किया। ओके, तो जी आप प्लीज़ सेंड कर दीजिएगा मुझे। जो भी मान लीजिएगा सेंड कर रहे हैं, अगर पाँच अगर सेंड कर दिए, पाँच लोग आप लोग मिल के सेंड कर दिए तो मैं पाँचों का नाम लूँगी। और अगर जो फर्स्ट मतलब के पाँच होंगे उनका नाम लूँगी। ऐसा नहीं कि आप लोग सब मिलकर सेंड कर दिए और मैं सबका नाम लूँगी, और जो ऊपर से स्टार्टिंग में जो होंगे उनका पाँच का नाम लूँगी। ओके, तो सब मिलके मत सेंड करिएगा, वैसे प्रॉब्लम क्रिएट होगा। कोई भी कोई भी दो तीन आदमी मिलकर आप सेंड कर सकते हैं। कोई भी दो तीन सेंड कर देने से क्या होगा, अगर मान लीजिए एक भूल भी जा रहे हैं तो दूसरा सेंड कर देंगे तो वैसे मेरे पास आ जाएगा। तो कौन सेंड करेंगे प्लीज़ कमेंट में लिख दें, ताकि सबको सबको सेंड करेंगे तो सबका तो टाइम, देखिए टाइम क्या है, इंपॉर्टेंट है सबका, तो जो भी सेंड करेंगे वो लिख देंगे कमेंट में, तो दूसरे समझ आएंगे अच्छा आप सेंड कर रहे हैं, तो आप जो भी फर्स्ट कमेंट करेंगे वही सेंड करेंगे। ओके, तो फर्स्टली कमेंट करिए, उसके बाद आप सेंड करिएगा मुझे बाद में जब एग्ज़ाम होगा, और उसका ही मैं नाम लूँगी। ओके, तो देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा दे रही हूँ, यहाँ तक आपका है सिलेबस। अब देख लीजिए आप क्वेश्चन पेपर 2021 political science honours, ये है पेपर आपका सी सी टेन का। Western political thought and theory modules one and module two दोनों का आता है एक साथ, फुल मार्क्स सिक्सटी फाइव है। जैसे कि आपका ऑनर्स का जो पेपर तीन है तो तीनों आपका अलग अलग एक एक पेपर one hundred one hundred marks का आता है, लेकिन one hundred one hundred marks का रहता है। लेकिन यहाँ पर जो एंड एग्जाम होता है वो सिर्फ सिक्सटी फाइव का होता है, थर्टी फाइव आपको कॉलेज से मिल जाता है। कॉलेज से किस बेसिस पे मिलता है वो आपको पता ही होगा, मैं डिटेल में नहीं बताऊंगी। जिनको नहीं पता है don't worry, जाएँ आप सिलेबस वाला वीडियो देखें, सिलेबस वाला वीडियो से क्लियर हो जाएगा। या इससे पहले जो मैं वीडियो बनाई हूँ वो वाला वीडियो भी अगर आप देख लेते हैं, जो ट्रिक है कि किस तरीके से अपने आप सिलेबस को कंप्लीट करेंगे, तो उससे भी आप, आपका क्लियर हो जाएगा ये मार्क्स। लेकिन मार्क्स अगर आपको क्लियर करना है ज़्यादा तो आप जाके सिलेबस वाला वीडियो देखेंगे तो वहाँ से अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या लिखा है, candidate are required to give their answer in their own words as far as practicable. Candidate को बोला जा रहा है कि आप आंसर अपने लैंग्वेज में दें, इतना और प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल होना चाहिए। ओके, इसीलिए मैं इससे पहले वाला वीडियो में बोली थी आपको क्या कि आप अपने वर्ड में लिखेंगे, कैसे लिखेंगे वो सारा मैं आपको बताई हूँ। इस वीडियो के लास्ट में भी मैं कोशिश करूँगी कि बता दूँ, और अगर आप डिटेल में जाना चाहते हैं तो वो वीडियो देख लें जाकर। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आपका है इस तरीके से। तो पहले बंगाली वर्सन का रहता है, बंगाली वर्सन लोग का ये है। अब ये रहा इंग्लिश वर्सन का। तो आपको पता होना चाहिए कि 15 मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन आता है। और एक और यहाँ पर बात है, जो मेन बात आपको याद रखने वाली है वो ये कि आपका एक भी ऑप्शन नहीं रहता है। मतलब कि 15 क्वेश्चन रहेगा, 15 क्वेश्चन पूरा का पूरा आपको करना होगा। ओके, एक भी क्वेश्चन एक्स्ट्रा यहाँ पर नहीं दिया जाता है। 15 का 15 क्वेश्चन करना होगा ही होगा आपको। नहीं करेंगे तो आपका मार्क्स कम होगा, लेकिन आपका बेनिफिट है क्या लॉन्ग क्वेश्चन में। देखिए लॉन्ग क्वेश्चन क्या है, लॉन्ग क्वेश्चन है मॉड्यूल वन, ये है मॉड्यूल वन, ये है मॉड्यूल टू। तो यहाँ पर क्या है कि लॉन्ग क्वेश्चन आपको टेन मार्क्स फिफ्टीन मार्क्स का दिया हुआ है। जैसे लॉन्ग क्वेश्चन आपका टेन मार्क्स फिफ्टीन मार्क्स जो है वो दे दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहला आप देखेंगे कि टू नंबर है जिसमें आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है और यहाँ पे सभी में ऑप्शन है।
देखिए ये ऑप्शन देखिए, आपके पास सभी क्वेश्चन में ऑप्शन है, लॉन्ग क्वेश्चन में सभी क्वेश्चन में ऑप्शन है। तो अच्छी बात ये है आपका कि यहाँ पे ऑप्शन है जिसकी वजह से आप बहुत अच्छा से कर पाएंगे। अब सोच रहे होंगे आप कि आप सजेशन वीडियो देखने आए और इतना मतलब कि मैं क्वेश्चन पेपर दिखा रही हूँ, सिलेबस दिखा रही हूँ, क्या कर रही हूँ। देखिए वेट करिए, कुछ चीज़ को समझने के लिए थोड़ा सा टाइम देना होता है, तो प्लीज़ वेट करिए, आपको समझ आ जाएगा। मैं सिलेबस इसलिए दिखा देती हूँ, मैं चाहती हूँ कि जो बच्चे थोड़ा भी उनको जानकारी नहीं है उनको भी जानकारी हो जाए, क्योंकि इस सिचुएशन में आप लोग फंस गए हैं। दो आ, बताया जा रहा है कि आपका का सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, बहुत कम वक्त मिला है, तो इस तरीके से कुछ कुछ स्टूडेंट जो है वो क्या हुआ है, उनको सिलेबस भी सही से पता नहीं है, तो इसलिए मैं सिलेबस दिखा दे रही हूँ। और दूसरा रीज़न जो है क्वेश्चन पेपर बताने का कि आपको किस तरीके से अपना ये सजेशन को फॉलो करना है, वो मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि आप अच्छे से फॉलो कर पाएंगे और आपको क्वेश्चन पैटर्न पता रहेगा तो सही से आप जाकर आराम से वहाँ पर लिख लेंगे। तो फिफ्टीन मार्क्स का जो है वे शॉर्ट क्वेश्चन हो गया और आपका टेन मार्क्स का दो क्वेश्चन आता है। देखिए टेन मार्क्स का इधर एक क्वेश्चन है और मॉड्यूल टू से एक क्वेश्चन है टेन मार्क्स का, और फिफ्टीन मार्क्स का भी दो क्वेश्चन आता है, एक इधर है आपका और एक नीचे दिया गया मॉड्यूल टू में। ओके, समझ में आ गया। तो फर्स्टली आपको समझना ये है कि मॉड्यूल वन में टू नंबर में यहाँ पे दो क्वेश्चन है, क्या दोनों क्वेश्चन करना है? बिल्कुल नहीं। यहाँ ऊपर में लिख दिया गया है यानी one question within one hundred. Ten marks वाला जो है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन करना है। या तो write short notes on Aristotle view on the constitution या discuss the contribution of Roman to the idea of citizen, ये करें। उसके बाद है यहाँ पे critically discuss Plato theory of justice या discuss the Machiavelli contribution to the theory of state, ये दोनों में से कोई एक करना है। तो यहाँ पर आप एक बात ध्यान रखिएगा कि ये टेन मार्क्स है, ओके, फाइव मार्क्स का डिफरेंसेस है, लेकिन वर्ड में बहुत डिफरेंस हो जाता है। तो आप इसको कोशिश करें कि ऊपर वाला जो हंड्रेड वर्ड है उसको कम से कम वन हंड्रेड फिफ्टी में लिखें, मतलब कि एक्स्ट्रा थोड़ा लिखें। और ये जो फाइव हंड्रेड वाला वर्ड है, फाइव हंड्रेड वाला को अगर आप फोर हंड्रेड फिफ्टी भी कर देंगे तो चलेगा। ओके, फाइव हंड्रेड से एक्स्ट्रा मत करिएगा, क्योंकि आपको टाइम भी मतलब मैनेज करना है, टाइम नहीं मिलेगा। अगर आप उसको करना शुरू कर दिए तो आपको टाइम में प्रॉब्लम होगा। फिर मॉड्यूल टू में सिमिलर आपका है, टेन मार्क्स का एक क्वेश्चन आपको करना है, फिफ्टीन मार्क्स का करना है, दोनों में ऑप्शन है, दोनों में से कोई एक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको देखिए यहाँ पे मैं सजेशन बताऊंगी और एक और जो इससे पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ, जो नहीं देखे उनको भी बेनिफिट हो जाएगा, जो देखे उनको तो पता ही होगा मैं क्या बताई हूँ उस वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं थोड़ा सा एक बात और बता दे रही हूँ, एक बात रिपीट कर दे रही हूँ जो पहले वीडियो में रिपीट बताई हूँ उसको फिर से मैं बता दे रही हूँ। वो क्या कि क्या आप करें जो यहाँ पर एक क्वेश्चन मतलब कि आराम से अटैम्प्ट कर पाएंगे आप। कम पढ़ना है, कम पढ़ना है और साथ ही साथ क्वेश्चन भी सारा सॉल्व करना है। तो लॉन्ग क्वेश्चन आप एटलीस्ट कर पाएंगे और लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन में आपका प्रॉब्लम होगा। जो सजेशन आप जो भी फॉलो करेंगे, चाहे कोई भी सजेशन आपको दे, तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन में प्रॉब्लम होगा। तो जो पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट किए होंगे उनमें और आप में यही प्रॉब्लम होगा, यही डिफरेंस हो जाएगा कि उनका जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो आराम से वो सॉल्व कर पाएंगे, आराम से उसका आंसर दे पाएंगे और आपको डिफ़िकल्टीज डिफ़िकल्टी आएगी, प्रॉब्लम आएगी उसको सॉल्व करने में, क्योंकि आप पढ़े नहीं होंगे उसकी वजह से। लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन जो है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा।
और जिनको डर लग रहा है कि वो फेल कर जाएंगे, वैसा बिल्कुल नहीं है। देखिए थर्टी फाइव मार्क्स का तो आप, आपको कॉलेज में एग्ज़ाम हो गया, हो गया तो थर्टी फाइव मार्क्स आपका कॉलेज में एग्ज़ाम हो गया। इसमें से आप मान लीजिए कि थर्टी लाएँ, ओके, बहुत कम तो थर्टी आया ही होगा आपका। और अगर आप यहाँ पे से मान लीजिए कि ये वाला लॉन्ग क्वेश्चन जो है fifteen fifteen thirteen and fourteen, यहाँ पे देखिए फिफ्टीन मार्क्स का एक क्वेश्चन है, फिफ्टीन मार्क्स थर्टीन हो गया, ten marks ten marks twenty कितना हुआ फिफ्टी। अब फिफ्टी मार्क्स में मान लीजिए कि आप लाएँ, मान लीजिए फिफ्टी, यहाँ पे फिफ्टी मार्क्स का एक चीज़ है, देखिए थर्टी फाइव जो है आपको कॉलेज से मिल गया। अब थर्टी फाइव में से आप बहुत कम तो मान लीजिए ट्वेंटी फाइव में दे, बोल दे रही हूँ, ट्वेंटी फाइव आया। और सिक्सटी फाइव में से यहाँ पे आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो कितना का है, देखिए लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, इसमें दिया हुआ जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन है वो फिफ्टी ही मार्क्स का है, तो फिफ्टी में से आप बहुत कम तो फोर्टी लाएँ, ओके। पासिंग, पासिंग मार्क्स कितना है पता है आपको, देखिए यहाँ पे फाइव फिर फोर एंड टू कितना होता है सिक्स, तो फेल नहीं करेंगे, सिक्सटी फाइव आ गया आपका। ये बहुत मतलब कि एकदम एकदम मतलब बहुत ज़्यादा वीक जो बच्चे हैं उनके लिए है इतना कम। वैसे तो आपका आना चाहिए कॉलेज से आपका यहाँ पर होगा एटलीस्ट थर्टी होगा, फिर यहाँ पे आप अगर शॉर्ट क्वेश्चन एक दो सॉल्व और कर लेंगे तो आपका और ज़्यादा हो जाएगा। तो ये मैं एवरेज का बता रही हूँ कि एकदम मतलब कि जिनका कुछ भी प्रिपरेशन नहीं हुआ वो इतना ला पाएंगे अगर ये फॉलो कर लेंगे तो। और जिनको अच्छा करना है, जो अच्छा शुरू से पढ़े हैं तो उनका अच्छा आएगा, और आप लोगों का भी अच्छा आएगा। जो नहीं पढ़े हैं, जिनको प्रॉब्लम आ गया है, प्रॉब्लम क्रिएट हो गया, टाइम नहीं मिला है, तो प्लीज़ अभी से पढ़ लें, अभी भी बहुत टाइम है। आपको लगता होगा कि बहुत कम टाइम है, लेकिन आपके पास लगभग अभी अगर आप आज से फॉलो करेंगे ट्वेंटी फाइव डेज़ मिलेगा ही मिलेगा, ओके। और ऑनलाइन के चक्कर में मत रहिए, ऑनलाइन अब होने वाला नहीं है। एक बार डिसीज़न लिया गया है तो कुछ सोच समझ के लिया गया होगा, तो उसके लिए परेशान मत होइए। अब आप लोग बहुत कोशिश किए नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, अब आप प्रिपेयर करिए, उसके लिए टाइम वेस्ट मत करिए। आप तरह तरह की वीडियो मत देखिए, अभी भी बहुत सारी वीडियो बन रही है यूट्यूब पे कि ऑनलाइन ऑफलाइन करके, तो उसको मत देखें। तो चलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आप इसको करना कैसे है। फर्स्ट सजेशन आपके लिए ये है कि सिलेबस को कैसे आप करेंगे, कौन कौन सा टॉपिक छोड़ सकते हैं। फर्स्ट सजेशन आपका है ये वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट, मान लीजिए आपका ये वाला है टेन पेपर, ठीक है, ओके, सी सी टेन है, मॉड्यूल वन। अब मॉड्यूल वन से आपका क्या हो रहा है, एक है फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन जो ऑलरेडी मैं दिखा दी हूँ इसीलिए ताकि आपको कन्फ्यूजन नहीं हो, एक है टेन मार्क्स क्वेश्चन, ओके। इस तरीके से है मॉड्यूल वन से। तो मॉड्यूल वन में क्या छोड़े, क्या मतलब लेफ्ट कर सकते हैं, यहाँ पे से कौन सा क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे तब भी हम लोग का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए अगर आप इसमें से कोई भी एक छोड़ सकते हैं, कोई भी, मान लीजिए यहाँ पे कितना पॉइंट दिया हुआ है, फोर पॉइंट दिया हुआ है, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे लिखा हुआ है ना Greek political thought, main features, Plato, justice, communism, Aristotle, state classification of the constitution, इस तरीके से लिखा हुआ है। तो अगर आप ये चाहते हैं कि पूरा का पूरा लेफ्ट कर दे, कर दीजिए लेफ्ट, नो प्रॉब्लम।
लेकिन आप सोचेंगे कि टू को भी लेफ्ट कर दें, थ्री को भी लेफ्ट कर दें, फोर को भी लेफ्ट कर दें, तो चलिए सबको लेफ्ट कर लीजिए, कुछ मत पढ़िए, तो फिर आएगा आपका जीरो। तो करना वो नहीं है। क्या लेफ्ट करना है? सिर्फ और सिर्फ आप कोई भी इसमें से जो आपको लग रहा है कि अच्छा ये वाला जो है थ्योरी हार्ड है, या अगर आपको थ्योरी अगर पढ़ेंगे तभी तो हार्ड पता चलेगा, या कुछ मतलब मान लीजिए आप समझ रहे नहीं समझ आ रहा है, तो आप कोई भी एक छोड़ सकते हैं इसमें से। मतलब कि अगर वन चाहते हैं तो वन आप लेफ्ट कर दे, या टू चाहते हैं टू लेफ्ट कर दे, या थ्री लेफ्ट कर दे, फोर, कोई भी एक। अगर वन लेफ्ट कर रहे हैं तो सिर्फ वन, इसका पूरा का पूरा लेफ्ट कर दीजिए, बाकी आपको टू थ्री फोर पढ़ना ही होगा। ओके, उसके बाद अगर मान लीजिए कि आप कर सकते हैं जो इससे पहले वाला वीडियो देखे हुए हैं वो स्किप कर दे फोर मिनट, फोर मिनट तक मैं यही बताऊंगी कैसे वो करेंगे, तो कौन सा लेफ्ट कर सकते हैं कौन नहीं करेंगे। जो पहले वाला वीडियो मैं बताई थी वही बताऊंगी, तो प्लीज़ वो फोर मिनट यहाँ से स्किप कर दे, आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं होगा। फोर मिनट स्किप कर दे, वहाँ से देखिए, फिर मैं आपको उसको बताऊँगी नेक्स्ट क्या करना है। तो ये वाला आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए मॉड्यूल टू में क्या है, Bodin ideas of sovereignty. Okay, Bodin ideas of sovereignty है, Hobbes founder of the science of the material politics है, मटेरियलिस्टिक पॉलिटिक्स। उसके बाद लॉक का है कि Locke founder of liberalism view on natural rights, property and constant, and Rousseau view on the freedom on democracy. Okay, तो मॉड्यूल टू में से भी आप कोई भी एक लेफ्ट कर सकते हैं। अगर आपको बोदिन आइडियाज़ ऑफ सॉवरेंटी बहुत हार्ड लग रहा है, ऐसे तो मैं बोदिन आइडियाज़ ऑफ सॉवरेंटी बता चुकी हूँ, अगर आप नहीं देखे तो देख सकते हैं, मेरे वीडियो से भी आपको बहुत जल्दी क्लियर हो जाएगा। हाफ आवर के अंदर में ही आपका ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। जब आप एक टॉपिक पढ़ने जाएंगे तो आपको क्या है कि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा मतलब टाइम वेस्ट क्या, अगर पढ़ते हैं तो आपका कैपेसिटी बढ़ता है, लेकिन इस सिचुएशन में आप ऐसे करेंगे तो पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए आप क्या करें कि वो वाला वीडियो देख लें, वहाँ मैं बहुत ही अच्छे से बताई हुई हूँ, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। अगर बाई मान लीजिए बाई चांस कोई टॉपिक आपको पसंद ही नहीं आ रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है, तो आप ये क्या करेंगे, पूरा लेफ्ट कर देंगे, फिर सिक्स सेवन एट पूरा पढ़ना होगा। ओके, कोई भी एक लेफ्ट कर सकते हैं पूरा। मान लीजिए यहाँ पे लग रहा है आपको नहीं इसमें ज़्यादा आ, ये वाला बहुत ज़्यादा टॉपिक है, इसमें इसको छोड़ देता हूँ, ठीक है, छोड़ दीजिए, लेकिन आपको फाइव सिक्स एट करना होगा। अगर सेवन लेफ्ट मान लीजिए पूरा का पूरा सेवन लेफ्ट कर रहे हैं तो फाइव सिक्स एट करना होगा, कोई भी एक लेफ्ट पूरा कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको एक क्लियर हो गया बात कि आप कोई भी एक लेफ्ट कर सकते हैं, इतना आपके पास छूट है। दूसरा आप एक और काम कर सकते हैं कि आप सारे टॉपिक को पढ़ने के बजाय, मतलब कि टॉपिक वाइज पढ़ने के बजाय आप क्या करिए कि आप वीडियो देख लीजिए। मतलब कि जब आप वीडियो देखेंगे तो क्या होगा कि देखिएगा हाफ आवर के अंदर में आपको समझा दिया जाएगा और उसमें आपको शॉर्ट नोट्स जो भी आपको पीपीटी के ऊपर बताया जाएगा, पावर जो मतलब प्रेजेंट किया जाएगा पावर पॉइंट, तो उसमें क्या होगा कि आपको वो लोग ऑलरेडी वहाँ पे मतलब बहुत मेहनत करके तब आपको बता रहे होंगे। ओके, वो लोग बहुत ज़्यादा उस पर मतलब कि अपना टाइम दिए होंगे, उसके बाद शॉर्ट नोट्स बनाए होंगे, फिर आपको दे रहे हैं, तो वो जो है आपका ज़्यादा अच्छा होगा, जल्दी समझ में आ जाएगा। वहाँ से आपको मैं बोल चुकी हूँ, इससे पहले वाला वीडियो में बहुत डिटेल में बताई हूँ, वो देख लें, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं।
तो वो वाला अगर मान लीजिए कि आप देख रहे हैं वीडियो, तो वीडियो देखने से क्या होगा आपका बेनिफिट कि आपको कम टाइम में, कम समय में आप जो है अब जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक कवर कर लेंगे। ओके, वहाँ से टॉपिक पढ़ें और शॉर्ट नोट्स देख, शॉर्ट नोट्स अपना लिखते जाए, लिखते जाए। जिनको लिखने में प्रॉब्लम है वो बेनिफिट होगा। और देखिए अब बोलेंगे नहीं मुझे वो भी नहीं देखना है, अब बिना देखे आ जाए मार्क्स, तो ऐसा तो नहीं, आप लोग भी जानते हैं किसी भी चीज़ के लिए मेहनत करना होगा, आपको पेन में रहना होगा। मैं खुद अगर आपके लिए वीडियो बना रही हूँ, आपको पता होना चाहिए कि कितना गर्मी है। वेस्ट बंगाल में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, फोर्टी डिग्री सेल्सियस है। तो फोर्टी डिग्री सेल्सियस में आप लोग जाइए अपने रूम का फ़ैन जो है बंद करके हाफ आवर बैठिए, कैसा लगेगा बताइए? अच्छा तो बिल्कुल नहीं लगेगा। तो इसीलिए कुछ पाने के लिए आपको कुछ खोना होगा, ये सुने होंगे हमेशा, नो पेन नो गेन। अगर आपको पेन नहीं होगा तो गेन नहीं होगा। मतलब कि अगर आपको चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि यस आपका अच्छा रिजल्ट आ जाए, आपका एटलीस्ट अच्छा मार्क्स से पास कर जाए, तो आपको मेहनत करना होगा, थोड़ा सा आपको सेक्रीफाइस करना होगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। ओके, तो आपको नोट्स बनाना होगा। आप ये नहीं, आप नोट्स भी नहीं बनाएंगे तो ऐसा नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए, तो मैं मान लीजिए अगर आपको बना रही हूँ या पंखा बंद करके मैं आपका बना रही हूँ, तो इसको बनाने में आपको लगेगा कि यस हाफ आवर का तो ये वीडियो शायद हाफ आवर लगा होगा, नहीं बिल्कुल नहीं, टू एंड थ्री आवर्स इसके पीछे मेहनत होता है। और एटलीस्ट वन आवर तो समझिए कि गर्मी में बैठना ही होगा आपको फ़ैन बंद करके, क्योंकि फ़ैन का अगर आपको साउंड जाएगा तो क्लियर साउंड आवाज़, मेरा जो आवाज़ है वो नहीं सुन पाएंगे आप। ओके, इस वजह से फ़ैन बंद करके ही बनाना पड़ता है। तो देखिए मान लीजिए मैं कुछ कर रही हूँ, कुछ कर रही हूँ, अगर मान लीजिए कि थोड़ा सा गर्मी बर्दाश्त करना पड़ रहा है, गर्मी देखिए लगता बहुत है, लेकिन जब आपके अंदर रहेगा पेशेंस कि नहीं आपको करना है तो आप कर लेंगे, तो गर्मी बर्दाश्त करके ही आपको, देखिए गर्मी बर्दाश्त करके मैं बना रही हूँ वीडियो, मैं बना सकती हूँ एक वीडियो ताकि मैं, मैं कुछ कर पाऊँ, कुछ करूँ, तो आप भी कर सकते हैं। ओके, आप भी कर सकते हैं। और आपको मैं बिल्कुल नहीं बोल रही हूँ जाइए आप फ़ैन बंद करके बैठ के ही पढ़िए, ऐसा बिल्कुल मत करिए। मेरे बोलने का मतलब ये है कि आप जो है थोड़ा सा मेहनत करें। अभी ऐसा सिचुएशन में आप फंस गए हैं, थोड़ा मेहनत करें, थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ें। एटलीस्ट आप जितना पढ़ते हैं उसमें टू आवर एक्स्ट्रा कर दें, टू आवर एक्स्ट्रा करके प्लस करके पढ़ें। अब कोई एकदम नहीं पढ़ते हैं तो ऐसा नहीं कि वो टू आवर पढ़ें, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें और एटलीस्ट फाइव फाइव टॉपिक को एक साथ करें कवर। अब आप सोचेंगे फाइव फाइव टॉपिक कैसे कवर होगा, होगा, मैं तो बता रही हूँ, इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं है आपको। आप शॉर्ट नोट्स के जाकर अपना यूट्यूब में सर्च करें, पढ़ें, उस शॉर्ट नोट्स बना लें। इसको बनाने में टोटल आपको जो एक नोट समझ जाएंगे आप कितना हाफ आवर में मान लीजिए समझ गए, आपको लगा ट्वेंटी मिनट्स उसको लिखने में।
ये पूरा टोटल आपका मान लीजिए बहुत ज़्यादा हाईएस्ट लगा तो वन आवर एक टॉपिक समझ गए और पांच टॉपिक समझ रहे थे कितना आवर लगा, फाइव आवर लगा। तो फाइव आवर बहुत ज़्यादा नहीं है। अब लास्ट चांस है, मतलब बहुत कम टाइम है। अगर बहुत कम टाइम, अगर फाइव आवर्स आप देंगे तभी होगा आपका, और भी आपको टाइम देना पड़ेगा, लेकिन एटलीस्ट आप फाइव आवर तो दे ही दे एक दिन में। और देखिए फाइव आवर मेन नहीं है, मेन ये है कि आप कम से कम एटलीस्ट फाइव नोट्स एक दिन में कवर कर रहे हों। देखिए सबका कैपेसिटी अलग अलग है, किसी को जल्दी समझ आ जाता है, किसी को जल्दी नहीं समझ आता है, तो आप अपनी कैपेसिटी को देखेंगे क्या है। तो एक सजेशन मिल गया आपको, कोई भी एक छोड़ सकते हैं, लेफ्ट कर सकते हैं। और आप टेंशन में होंगे कि छोड़ दूंगा तो शायद लॉन्ग क्वेश्चन नहीं कर पाऊँगा, बिल्कुल ऐसा नहीं है, आप बिलीव रखें। इसको भी मैं समझाऊंगी, आपका एग्जाम हो जाए फिर मैं इसके इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगी कैसे ये समझ आता है कि एक क्वेश्चन पूरा आप पॉइंट छोड़ दे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इस वीडियो में नहीं बताऊंगी क्योंकि वीडियो लॉन्ग हो जाएगा, ऑलरेडी लॉन्ग हो गया है। सेकेंड सजेशन आपके लिए कुछ क्वेश्चन है, जिस क्वेश्चन को अगर कर लेते हैं, जिन्हें और भी ज़्यादा डर लग रहा लग रहा नहीं ये सब हो ही नहीं पाएगा, तो प्लीज़ देखिए जिन्हें डर लग रहा है वो भी ये चीज़ करना है उनको फॉलो, ये वाला नोट्स बनाते जाएँ आप, जैसे मैं बोल रही। लेकिन उसके बाद आपको क्या करना है, सेकेंडली जो सेकेंड यहाँ पे सजेशन है वो अच्छा है, वो वाला आप पहले करेंगे, वो सारा क्वेश्चन पहले लर्न करेंगे, उसके बाद ये सब क्वेश्चन करेंगे। आपका ये मेन क्वेश्चन है Plato justice, Roman theories of law and citizenship, Hobbes a materials politics, Rousseau's freedom and democracy. ये अगर आप चार कर लेते हैं टॉपिक, चार नोट्स कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपका। ये चारों नोट्स में से बहुत चांसेस है कि आपका आएगा ही आएगा ये चार नोट्स। मैं ये नहीं बोलूँगी चारों नोट्स आएगा, लेकिन नहीं भी कुछ तो इसमें से दो नोट्स आएगा ही आएगा। तो प्लीज़ इसे सबसे पहले आप अच्छे से लर्न कर लें। इसको नो, शॉर्ट नोट्स बनाना तो बनाए, लेकिन अगर आपके पास अगर लॉन्ग नोट्स, देखिए लिखना तो आपको लॉन्ग नोट्स है, टाइम अगर आपके पास कम है, इसलिए मैं बोल रही थी कि आप शॉर्ट शॉर्ट नोट्स बनाते जाएँ, तो वो सबका शॉर्ट नोट्स बनाए, लेकिन इन जितना मैं चार, देखिए यहाँ पे चार नहीं होगा, एटलीस्ट ये पाँच एंड छः नोट्स समझिए हो जा रहा है। कैसे, रोमन थ्योरीज ऑफ लॉ आप अलग से पढ़ें एंड सिटीजनशिप इसका अलग से पढ़ें, okay. Rousseau's freedom and democracy अलग अलग पढ़ेंगे, ओके। अलग अलग पढ़ने से ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि ये टेन मार्क्स में पूछ दिया जाएगा कि रूसोस का फ्रीडम के बारे में बताओ, अगर रूसो का डेमोक्रेसी के बारे में बताओ, यही क्वेश्चन टेन मार्क्स में भी फिफ्टीन मार्क्स में भी आपका आएगा। तो इसीलिए प्लीज़ इस इन सारे क्वेश्चन को आप अच्छे से लर्न कर लें और प्रैक्टिस कर लें दो तीन मरतबा। देखिए ऐसा नहीं है कि आपको मैं बोलूँगी नहीं हंड्रेड परसेंट यही आ जाएगा, लेकिन ये क्वेश्चन सब ज़्यादा चांसेस है आने का। इसमें से नहीं भी कुछ तो दो क्वेश्चन तो आपका आना ही आना है, मतलब कि आपका फिफ्टीन फिफ्टीन थर्टी मार्क्स मान मान लीजिए यहाँ से आ ही जाएगा इस क्वेश्चन को करने से, ओके। ये सब क्वेश्चन जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, सब कर लें। अगर आपका इसको इसको मतलब नहीं मिल पा रहा है कि नोट्स ही नहीं है, तो प्लीज़ सर्च करना कैसे, वो भी मैं वो वाला वीडियो में बताई हूँ इससे पहले वाला वीडियो में। अगर किसी को नहीं मिल पा रहा है तो कमेंट करें, मैं इसका नोट्स भी आपको प्रोवाइड करा दूँगी, ओके।
Thank you for watching this video. आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि यहाँ तक आप लोग देखें और प्लीज़ आप लोग मेहनत करते रहें। और थोड़ा सा देखिए, इस टाइम आपको एग्ज़ाम टाइम थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ना ही होता है, थोड़ा ज़्यादा पढ़े। और जो भी नोट्स आप शॉर्ट बनाएंगे, जो मैं बताई कि शॉर्ट नोट्स बनाएं, तो उसको आपको क्या करना है, बाद में खुद से एक मरतबा लिख लें, प्रैक्टिस करेंगे थोड़ा बहुत, ठीक है। जैसे कि पाँच नोट्स अगर एक दिन में कवर कर रहे हैं तो उसमें से एक नोट्स को लिखेंगे भी, पांचों नोट्स लिखना ज़रूरी नहीं है, एक नोट्स लिखेंगे तो आपको हैबिट हो जाएगा लिखने का। और दूसरा बात ये है कि आपके अंदर कैपेसिटी आ जाएगी कि अच्छा मैं लिख सकता हूँ। अगर मैं तीन चार टॉपिक, अगर मान लीजिए आपको कोई तीन चार बात बताएगा, ओके, स्टोरी का, तो उसको बोलेंगे एलेबरेट करके लिखने का। जैसे स्टोरी लिखा जाता था तो टेंथ क्लास में आपका रहा ही होगा कि कुछ पॉइंट पॉइंट दे दिया गया, आप बोला कि इसको एलेबरेट करके लिखो, तो लिख पाते रहे होंगे आप, ऐसा नहीं कि नहीं लिख पाते रहे होंगे। ओके, यहाँ से स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ये ले सकते हैं आप लोग। Thank you for watching this video. जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। आप लोगों के लिए गर, इतनी गर्मी में मैं बना रही हूँ वीडियो, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर ही बना रही हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को लाइक करें, मोटिवेशन मिलता है आप लोग लाइक करते हैं तो। Thank you for watching this video.